ऑजूब दोस्तों मैं आज फिर आपके बीच हाजिर हूँ अपना मन की बात में आप लोगों के बीच आप से फिर अपनी बात करने के लिए और चाहूंगी कि आप लोग जो हैं मुझे दूआ दीजिये और हमेशा जैसे आपने मुहबबते दी हैं इतनी और फिर हमें उसी तरीके से फिर मुहबबते दीजिए मुश्किल थे रास्ते आसान हो गए दुश्मानिये देखकर हैरान हो गए रखा मेरे नबी ने दुनिया में जब कदम पथर भी कलमा पढ़कर मुसल्मान हो गए मैं आपके सामने इस मुक्तसर वक्त में मुहबते रसूल जैसे मुकदस उन्वान पर गुफ्तगू करना चाहती हूँ मौज़ सामाईन इस दुनिया में हजारों लोग ऐसे गुजरे हैं जिनको हमने ना तो देखा है ना तो हमारी इनसे कोई रिष्टेदारी रही है और ना ही इनसे हमें कोई माली या जानी फाइदा हासल हो रहा है लेकिन इसके बावजूद हम इनसे महबत करते हैं इनसे अकीदत रखते हैं और इनके तसकिरे भी करते हैं लेकिन क्यों हम इनसे महबत इनसे अकीदत और इनके तसकिरे इनके खुसूसियात इनके कमालात की वज़ा से करते हैं जैसा कि हम हातिमताई से महबबत करते हैं, हम हातिमताई से महबबत उनकी सखावत की बिना पर करते हैं, हम नौशेर्मा से महबबत करते हैं, तो उनके अदल और इंसाफ की बिना पर, हम फिर दौसी और साधी से अकीदत रखते हैं, तो उनकी इल्म और हिकमत की वज़ा से उन कमालात की वज़ा से महबबत कर सकते हैं तो हमें नभी पाक ﷺ की जात से महबबत क्यों ना करनी चाहिए जो इन कमालात का मजमुआ थी और ये भी हकीकत है कि जो इन लोगों में कमालात पाए जाते थे वो कामिल नहीं बलकि नाकिस थे और मेरे पैगंबर का हर हर कमाल कामिल था मैं हातिम ताई की सखावत से इंकार तो नहीं करती लेकिन हातिम ताई की सखावत मेरे रसूल की सखावत से भला कैसे मुकाबला कर सकती है कि जिसने दोस्तों को भी फायदा पहुचाया जिसने दुश्मनों को भी फायदा पहुचाया जिसने जाहिर को भी माला माल किया जिसने बातिन को भी माला माल किया जिसकी सखावत का सिलसला उनके जाने के बाद भी इस दुनिया में जारी है वो दुनिया में भी नवासता था आखरत में भी अपनी उम्मत को नवाजेगा मैं नौशिर्वा के अदलो इंसाफ से भी इंकार तो नहीं करती लेकिन नौशिर्वा का अदलो इंसाफ मेरे रसूल-e-हाश्मी सल्लालाहु अलेहिवालेवसलम के अदलो इंसाफ से भला क्या निस्बत रखता है कि जिसने अरब के जालीमाना मौहल में अमन के मीठे चश्मे जारी कर दिये और जिसने ये तक कह दिया कि मेरी बेटी फातिमा भी अगर चोरी करेगी तो हम उसके भी हाथ काट देंगे मेरे दोस्तो हम मिसर की कैलियोपैटरा का नाम क्यू लेते है क्योंकि खाक को आस्मान से और जर्रे को पर्बत से भला क्या निस्बत है मेरे पैगंबर का मुकाबला तो मिसर का वो हसीन भी नहीं करता जिसे देखकर चंद औरतों ने अपने हाथ काट लिये थे और उनके वो जाबास गुम हो गए थे कमाले हुसन यूसुफ पर फकत आशिक जो लेखा थी खुदा खुद जिस पर आशिक है वो सूरत मुहम्मद की आज दुनिया वाले किसी की जहानत पर नास करते हैं तो किसी की बयानात पर नास करते हैं किसी के हुसन पर नास करते हैं तो किसी की सखावत पर नास करते हैं, किसी की दौलत पर नास करते हैं, तो किसी के इल्म पर नास करते हैं, तो मैं उस नभी पर नास क्यों ना करूं, जिसमें ये सारी खुसूसियात पाई जाती हैं, मेरे नभी के अंदर सदाकत थी, जिससे अबुबकर सिदीक बन गए, मेरे इस से आगे बढ़कर कहना चाहूंगी, मेरे नभी के अंदर, मेरे पैगंबर के अंदर, रब्ब कायनात ने अंदर हर वो कमाल रख दिया था, जो आदम अलाई सलातो सलाम से लेकर, इसा अलाई सलातो सलाम तक, तमाम अंबियाओं में फर्दन फर्दन पाया जाता था, मेरे की पाकदामिनी थी, रब कायनात ने मेरे नभी में हर हर वो कमाल रख दिया था, मैं कहती हूँ, जिसे हजरत मुहम्मस अल्याओं से महबत नहीं, उसे पाकदामिनी से महबत नहीं, उसे सदाकत से महबत नहीं, उसे शराफत से महबत नहीं, उसे अज्रो इनकसारी से महबत नह उसे इंसानियत से महबब नहीं और जिसे इंसानियत से महबब नहीं वो इंसान नहीं वैशी दरिंदा है और मैं तो समझती हूँ ऐसे दिल वाले इंसान में दिल नहीं पत्थर का टुकड़ा है और जिस इंसान के दिल में उल्फत रसूल की लगन नहीं नभी करीम की उल्फत का जजबा नहीं, ऐसे दिलवाला इंसान फासिक तो हो सकता है, फाजर तो हो सकता है, मुनाफिक तो हो सकता है, लेकिन ऐसा दिलवाला इंसान मुमिनों मुसल्मान नहीं हो सकता मेरे दोस्तों, मुमिनों मुसल्मान नहीं हो सकता, मेरे नभी ने फर्मा दिया तुम मेंसे कोई शक्स उस वक्त तक इमानदार नहीं हो सकता जब तक कि मैं उसको उसकी उलाद से जादा उसके वालिदेन से जादा और सबसे जादा महभूब ना हो जाओं तो आईए अपने गिरवबान में जाग कर देखते हैं कि हमारे दिलों में अपने वालिदین के लिए अपनी ऑलाद के लिए अपने आजीजो कारिक के लिए और इस दुनिया से उनसे जादा महभब तो नहीं अगर है तो इसका मतलब अफसोस के साथ मेरे दोस्तों इमान को खत्रा है और मेरे परवर्दिगार ने फर्मा दिया और जो रसूल तुम्हें दे उसे ले लो और जिसे मना करे उसे छोड़ दो मुसल्मानों आपकी रगों में खून के बदले मुहबत रसूल गर्दिश करता है आप लोग दीन मुहबत के वफादार सिपाई मर जाएंगे मगर इमान का सौदा ना करेंगे मैं बहुत सुनती आ रही हूं कि लोग इसलाम को बहुत बुरा कहते आ रहे हैं जिनका नभी ऐसा है क्या उनका दीन बुरा हो सकता है कभी नफरत हटा कर गौर कीजेगा इसलाम कहता है कि हमें एक इश्वर की अबादत करनी चाहिए जो हम सब का मालिक है जिसका कोई रंग ना कोई रूप है जिसको किसी ने नहीं बनाया उसने हर चीज को बनाया अगर ये बात बुरी है तो फिर इसलाम एक बुरा धर्म है इसलाम कहता है कि तुम्हारी मेहनत की कमाई से धाई परसेंट गरीबों को देना हर हालत में जरूरी है ऐसी शिक्षा देना गलत है तो फिर इसलाम एक बुरा धर्म है इसलाम कहता है कि तुम लोगों की मदद करोगे तो खुदा तुमारी मदद करेगा जो कुछ भी तुम अपने लिए चाहते हो वही सब के लिए भी चाहो तो ही एक सच्चे मुसल्मान बन सकते हो ऐसी शिक्षा देना गलत है तो फिर इसलाम एक बुरा धर्म है इसलाम कहता है कि तुमारे घर बेटी पैदा हो तो दुखी मत होना क्योंकि बेटियां तो खुदा की रहमत है इनाम है उसकी अच्छे घर में शादी कराएं तो वो जन्नत जाएगा ऐसी शिक्षा देना गलत है तो फिर इसलाम एक बुरा धर्म है इसलाम कहता है कि सबसे अच्छा आद्मी वो है जो और्थों के साथ सबसे अच्छा सलूग करता है अगर ये बुरी बात है तो फिर इसलाम एक बुरा धर्म है इसलाम कहता है कि विद्वाय मन्हूस नहीं होती इने भी एक बहतर जीवन जीने का पूरा अधिकार है इसलिए विद्वाओं और उनके बच्चों को अपनाओ अगर विद्वाओं को अधिकार देना गलत है तो फिर इसलाम एक बुरा धर्म है इसलाम कहता है एए मुसल्मानों जब नमाज पढ़ो एक दूसरे के कंदे से कंदा मिला कर खड़े रहो क्योंकि तुम सब आपस में बराबर हो तुम में से कोई छोटा या बड़ा नहीं है समानता की शिक्षा देना गलत है तो फिर इसलाम एक बुरा धर्म है इसलाम कहता है कि एए मुसल्मानों अपने पढ़ोसियों से अच्छा बरताव करो चाहे तुम उन्हें जानते हो या ना जानते हो और खुद खाने से पहले अपने पढ़ोसियों को खाना खिलाओ पढ़ोसी की मदद करना गलत है फिर तो फिर इसलाम एक बुरा धर्म है इसलाम कहता है कि शराब और जुआ सारी बुराईयों की जड़ है इनसे अपने आपको दूर रखें अगर समाज में मौजूद बुराईयों को समाप्त करना गलत है तो फिर इसलाम एक बुरा धर्म है इसलाम कहता है कि मजदूर का पसीना सूखने से पहले उसकी मजदूरी दे दो और कभी किसी गरीब और अनात की बद्दूआ न लेना नहीं तो बरबाद हो जाओगे अगर ये बुरी बात है तो फिर इसलाम एक बहुत बुरा धर्म है इसलाम कहता है अपने आपको इर्शा, जलन, हसाद, जैलेसी से दूर रखें क्योंकि ये तुम्हारी नेकियों को ऐसे बरबाद कर देती है जैसे दीमक लकडी को कर देती है ऐसी शिक्षा देना गलत है तो इसलाम एक बुरा धर्म है इसलाम कहता है माबाप को हर हाल में खुश रखो एसी शिक्षा देना गलत है तो फिर इसलाम एक बुरा धर्म है इसलाम कहता है कि सबसे बड़ा जिहाद अपनी डिजायर्स पर, अपनी खौईशात पर, खौईशातों को मारना है और खुच से लड़ना है ऐसी शिक्षा द भठाव सबसे बड़ा सवाब है अगर ये बुरी बात है तो फिर इसलाम एक बुराधर्म है इसलाम कहता है हमेशा सच हद के रास्ते पर चलो बोल सच बोलो उब वादा करो तो निभाऊ किसी का दिल मत दुखाओ ऐसी देना गलत है तो इसलाम एक बुरा धर्म है इसलाम कहता है सबसे बुरी दावत वो है जिसमें अमीरों को तो बुलाया जाता है लेकिन गरीबों को नहीं ऐसी शिक्षा देना गलत है तो इसलाम एक बुरा धर्म है पानी को जरूरत तक ही यूज करो जादा पानी वेस्ट करना गुना है ऐसी शिक्षा देना गलत है तो इसलाम एक बहुत बुरा धर्म है इसलाम कहता है रास्ते में अगर कोई पत्थर कील तकलीव देने वाली हो तो उसे किनारे कर देना जिससे दूसरों को तकलीव न पहुंचे ऐसी शिक्षा देना गलत है तो फिर इसलाम एक बुरा ध बच्ची रहती है और पूरी दुनिया में ये मैसेज को ये मैसेज मिलता है कि औरत की बॉड़ी आम लोगों के लिए एक्स्टॉर्षन और भद्धे कमेंट्स के इलका समान नहीं है ऐसी शिक्षा देना ऐसा मैसेज देना ऐसा पैगाम देना अगर बुरा है तो इसलाम एक बहुत बुरा धर्म है है तो उसके मानेगे बिल्कुल नहीं कि आप उसकी बेज़ती करें उसकी इंसर्ट करें बल्कि आप उसकी बात शांती से सुने सुकून से सुने ऐसी शिक्षा देना गलत है तो इसलाम एक बहुत बुरा धर्म है अगर आप सम मेरे भाई भेन बड़े बुजूर्ग वार्ग नफरत और दुश्मनी की सोच से उपर उठेंगे और इस बात को समझेंगे कि मुसल्मान अमर प आतंकवाद है मुझे इस बात से अफसोस होता है मुझे इस बात से आपत्ती होती है जो वास्तविक में मुसलिम है वे आतंकवादी नहीं हो सकता और जो आतंकवादी है वो मुसलिम नहीं हो सकता इसलाम सलामती का दूसरा नाम है फिर वह इंसानों की हत्यागा हुक्म कैसे दे सकता है दूसरी बात आतंकवाद पनपने के दो सबसे बड़े कारण है पहला राजनीतिक कमजोरी दूसरा कट्टर पन्थी आज इराक में आइसिस जैसे आतंकी संगठन खड़े हैं क्या 20 साल पहले ये दिखाई देते थे नहीं दिखाई देते थे जब इराक तभा हो गय महा का शासन कमजोर हुआ तो तमाम दूसरे गिरो सर उठाने लगे वो अपनी धाग जमाने के लिए गरदन काटते हैं और खुद को ठीक ठहराने के लिए इसलाम का सहारा लेते हैं ऐसे संगठनों का खात्मा जरूरी है सीरिया इराक अफगानिस्तान और कई जंगा पर इन अकबर बोलकर बेगुनाहों का कतल करने वालों को मुसल्मान कैसे कह सकते हो वो कुरान की कई आयतों में कहा गया कि तुम्हारा रब सब कुछ देखने वाला अब बदला लेने वाला है वही सही गलत का इंसाफ करने वाला है उसे फसाद बिलकुल पसंद नहीं है सूरे अलम में इंसानियत की हिफाज़त करने की बात कुरान कहती है इसके बावजूद कुछ लोग कहें कि कुरान आतंकवात सिखाती है तो मैं माफी चाहूंगी इन सब आरो आरोपों का जवाब वाहित खुदा की जात दे सकती है हम सब इसी भारत की पैदाईश हैं हम सद्यों से साथ रह रहे हैं हमारे पुर्खे एक हैं लेकिन हमने एक दूसरे से नफरत करना बंद नहीं किया इसका फायदा स्वार्थी राजनेता उठाते आ रहे हैं सामप्रदाइक राजनीती करने वालों के लिए हमारी हैसियत वोटों की फसल से ज़ादा कुछ नहीं वे पांस साल में बार आते हैं और हमें काट कर चले जाते हैं हमारे हालात कभी नहीं बदलते हम तो आज तक बिजली पानी रोटी के लिए महताज हैं दुनिया कहां से कहां पहुंच गई हमारे सामने कई बड़ी समस्या हैं उनका सॉल्यूशन होना बेहत जरूरी है इसलिए बेमतलब की गा आप लोगों के बीच रखी और मुझे बहुत अच्छा लगा और इसी तरीके से इस चीज को इस बात को बंकी बात को हम फिर दुबारा आगे बढ़ाएंगे और गुजारिश करूंगे आप सबसे सीरिया के लिए कि प्लीज अपनी खुसूसी दुआओं में सीरिया को मोहल हो जाए और अब मुझे भी आपनी खुसूसी दुआओं में याद रखिएगा और जिस तरह से आप मुझे मुझे देते आ रहे हैं और अपनी दुआएं देते आ रहे हैं उसी तरीके से मैं चाहूंगी कि आप मुझे उसी तरीके से अपनी मुखबते और दुआएं देते रहिएगा और यहीं मैं अपनी बात खतम करती हूँ आप सब के बीच फिर हाजिर होंगी एक नए मौजू के साथ तब तक के लिए नुझे इजाज़त दीजिए अलाहाफिस नमस्कार गुड़नाइट दोस्तों